क्वेश्चन है, भोजन का अवशोषण कहाँ होता है? तो हमारी जो छोटी आंत है उसके अंदर होता है भोजन का अवशोषण। नेक्स्ट है, बिहार में कितने स्तरीय पंचायती राज संस्थाएं हैं? तो त्रिस्तरीय है पंचायती राज संस्थाएं बिहार में। नेक्स्ट है, विद्युत धारा कैसी राशि है? तो ये एक अदिश राशि है विद्युत धारा। नेक्स्ट है, दीवान ए कोही की स्थापना किसने की थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी दीवान ए कोही की स्थापना। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी फिल्म कौन सी है? तो मिर्जा गालिब है पहली हिंदी फिल्म जिसे राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? तो इसमें 25 करोड़ वर्ष का समय लगता है हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? तो 28 जुलाई 1914 को प्रारंभ हुआ था प्रथम विश्व युद्ध। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के पश्चात भारत में रुपए का अवमूल्यन पहली बार किस वर्ष किया गया था? उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी के अंदर किया गया था रुपए का अवमूल्यन पहली बार। नेक्स्ट है, किसने सर्वप्रथम दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि की थी? तो महमूद बिन तुगलक ने की थी दोआब क्षेत्र में वृद्धि। नेक्स्ट है, किस क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान हेतु बी डी गोयनका पुरस्कार दिया जाता है? तो पत्रकारिता के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान देने पर बी डी गोयनका पुरस्कार दिया जाता है। क्वेश्चन है, कार्बन का शुद्धतम रूप कौन सा है? तो हीरा है जो कि कार्बन का शुद्धतम रूप है। नेक्स्ट है, केरल में कितने स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है? तो एक स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है केरल में। नेक्स्ट है, हृदय किस झिल्ली से घिरा रहता है? तो पेरिकार्डिक झिल्ली से घिरा रहता है हृदय। नेक्स्ट है, सुल्तान सिकंदर लोदी किस नाम से फारसी में कविताएं लिखता था? तो गुलरुखी नाम से लिखता था सिकंदर लोदी फारसी में कविताएं। नेक्स्ट है, बी डी गोयनका पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी के अंदर प्रारंभ किया गया था बी डी गोयनका पुरस्कार। नेक्स्ट है, वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं क्या कहलाती है? तो इसे चंद्रशेखर सीमा कहते हैं। नेक्स्ट है, पोली उमरीगर किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी थे? तो ये क्रिकेट के प्रसिद्ध खिलाड़ी थे पोली उमरीगर। नेक्स्ट है, भारत में दूसरी बार अवमूल्यन कब किया गया? तो 6 जून 1966 को किया गया था दूसरी बार अवमूल्यन। नेक्स्ट है, मोट की मस्जिद किस सुल्तान के वजीर ने बनवाई थी? तो सिकंदर लोदी ने बनवाई थी मोट की मस्जिद। नेक्स्ट है, प्रथम गांधी शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो जूलियस न्यूरेरे को दिया गया था पहला गांधी शांति पुरस्कार। क्वेश्चन है, 20 हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति वाले ध्वनि तरंगों को कौन सी तरंगे कहते हैं? तो इन्हें अवश्रव्य तरंगे कहते हैं, जिनकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से नीचे होती है। नेक्स्ट है, अविश्वास प्रस्ताव पर परिचर्चा के लिए कौन तिथि तय करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष तय करता है तिथि। नेक्स्ट है, अल्कोहल, पारद, ईथर और पानी में कौन उष्मा का सबसे अच्छा चालक है? तो पारद, जिसे हम पारा कहते हैं, वह सबसे अधिक उष्मा का सुचालक है। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का प्रथम सफल प्रयोग कहाँ किया था? तो चंपारण में किया था पहला सत्याग्रह का सफल प्रयोग। नेक्स्ट है, याकिंज किन्हें कहा जाता है? तो अमेरिकियों को कहा जाता है याकीज के नाम से। नेक्स्ट है, किस ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के लगभग बराबर है? तो शुक्र ग्रह है जिसका आकार पृथ्वी के बराबर है। नेक्स्ट है, मैसेंजर किस ग्रह के रहस्यों को उजागर करने वाला उपग्रह है? तो बुध ग्रह के रहस्यों को उजागर करने वाला उपग्रह है मैसेंजर। नेक्स्ट है, भारत में किस आयु वर्ग की स्त्रियां प्रजनन योग्य आयु वर्ग में शामिल की जाती है? तो 15 से उनपचास साल की महिलाओं को शामिल किया जाता है प्रजनन योग्य आयु वर्ग में। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग कहाँ किया था? तो दक्षिण अफ्रीका में किया था। नेक्स्ट है, भारतीय मूल की बॉबी जिंदल अमेरिका के किस राज्य की प्रथम अश्वेत गवर्नर बनी थी? तो लुसियाना राज्य की बनी थी प्रथम अश्वेत गवर्नर बॉबी जिंदल।
क्वेश्चन है, विज्ञान की किस शाखा के तहत वंशागति के नियमों, विभिन्नताओं आदि का अध्ययन किया जाता है? तो आनुवांशिकी शाखा के अंतर्गत किया जाता है वंशागति के नियमों और विभिन्नताओं का अध्ययन। नेक्स्ट है, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति। नेक्स्ट है, बीस हजार हर्ज से अधिक आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगों को क्या कहते हैं? तो इन्हें पराश्रव्य तरंगे कहते हैं। नेक्स्ट है, नंद कुमार मामला किस गवर्नर जनरल से संबंधित है? तो ये वॉरेन हेस्टिंग्स गवर्नर जनरल से संबंधित है। नेक्स्ट है, ग्रीक शब्द यूथेनेसिया का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब होता है इच्छा मृत्यु होता है यूथेनेसिया का मतलब। नेक्स्ट है, पृथ्वी की किस परत को निम्न गति का मंडल कहा जाता है? तो जो भूपर्पटी होती है उसे कहा जाता है निम्न गति का मंडल। नेक्स्ट है, इतिहासकारों के अनुसार किस संधि में द्वितीय विश्व युद्ध के बीज छिपे थे? तो वर्साय की संधि में छिपे थे द्वितीय विश्व युद्ध के बीज। नेक्स्ट है, सर्वाधिक वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश राज्य है जिसमें सबसे ज़्यादा जिले हैं। नेक्स्ट है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किस गवर्नर जनरल से संबंधित है? तो ये वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित है सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति। नेक्स्ट है, हैदराबाद में जन्मे भारतीय क्रिकेटर वीवीएस लक्ष्मण का पूरा नाम क्या है? तो वेंगु पुरच वेंकट साई लक्ष्मण है वीवीएस लक्ष्मण का पूरा नाम है।